नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों कपने यूट्यूब चाहिना सिक्षाहब में तो फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो मुझे उमीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मुझे एवी उमीद है कि आप लोग परिसान भी होंगे लेकिन आपको परिसान नहीं जहना है और इस परिसानी को दूर करने के लिए ही मैं इस वीडियो को लेकर आया हूं और इसमें हम सारे बाते को डिसकस करेंगे और जितने बच्चों ने मेरे पास कॉमेंट्स किया था यहां पे देख लिजे थोड़ा सा बाते करने से पहले सारे स्टुडेंट का लेकर आया हूं और आपकी जो भी डाउट्स है जो भी परिसानी है इस वीडियो के माध्यम से पूरा सॉल्व हो जाने वाला है आप लोग यहां थैंबल में देखे होंगे साप साप लिखा है कि CHS एडवीशन या मेरिट बेस 2022 यानि कि हम नहीं लिख सकते हैं CHS इंटेंश ठेंश एडवीशन लेकर आपकी बाते हैं इस वीडियो के माध्यीव के आपके बच्चे परिषान है जन्होंने ऌत को लिख भा़नांेवाले हैं जिनोषन नहीं one year से सिर्फ prepare कर रहा है अपना study कर रहा है CHS को target करके और उसका सपना था कि हम CHS में admission लेंगे और CHS में हम पढ़ेंगे वह परिसान है या नहीं वह इस बात को लेकर परिसान है अभी तक कि exam होगा या e lottery होगा ठीक है वह exam होगा या e lottery होगा कुछ बच्चे ऐसे हैं कि form भर कर परिसान है कि क्या हम form भर दी हैं अब मेरे साथ क्या होने वाला है कुछ बच्चे ऐसे हैं जो form नहीं भरें और वो पूछ रहे हैं से कि form भरें या नहीं ठीक है और कुछ बच्चे ऐसे हैं उनको मालूम ही नहीं है e lottery क्या है और merit based पे कैसी exam होगा यानि कि इसका process क्या है और जो बच्चे हैं और उनका ये भी प्रस्ण है कि क्या अभी तक कुछ update आया या नहीं क्योंकि बच्चे हर तरह की news channels को देख रहे हैं और अलग articles को भी पढ़ रहे हैं और बच्चे side पे भी जाकर इनके देख रहे हैं इसलिए उनको परसानी हो रही है कि उनको मालूम ही नहीं चल रहा है कि क्या कोई new update आया या नहीं क्या authentic यानि कि सही update है या क्या गलत है बच्चे नहीं जान पा रहे हैं इस सारे बाते को मैं आपको बताऊंगा अगर कुछ बाते बच जा रही है तो आप उस बात को कमेंट वक्स में लिख सकते हैं ठीक है तो चलिए अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक request है कि जो भी ये student अगर मेरे चै नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और जेन्वीन या authentic updates यानि की notification आपको और सही जनकारी प्राप्त हो सके ठीक है चलिए और बाते हम लोग आगे करते हैं तो देखिए पहले मैं बते बतादू कि आपका exam सोंगे या इलोटी उसके बाद हम बच्चे की comments का देखेंगे कि ब पहले हम आपको बताते हैं कि क्या exam सोंगे या इलोटी होगा तो एक बात आप लोग बताना कि आज कितने तारीक होगा 24 अप्रेल हो गया यहां पे आपको डेट दीख रहा होगा सही डेट है ठीक है 24 अप्रेल हो गया और हमारा form जो फिल करने का निकि भरने का लास्ट अप्रेट नहीं किया गया है तो क्या आपको लग रहा है कि अब exam होने के कुछ chances है अभी तक तो admit card आज आना चाहिए नहीं sorry sorry अभी तक admit card नहीं अभी तो कुछ ना कुछ officially announce करना चाहिए लेकिन ऐसा कुछ नहीं होगा तो आपको हम बता दें कि मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार तो आपका intense exams नहीं होने वाला है इस बार आपका e lottery base पे ही selection होगा यानि कि admission process होने वाला है चलिए इसके बाद आता है कि बच्चे परिसान है कि form भरे या ना इसको लेकर भी हम बाते करेंगे क्या process है चलिए पहले थोड़ा सा बच्चे के comments देख देख देखिए य exams का date क्या है तो मैं आपको सारे बच्चों को बता रहा हूं कि आपका जो exams है exams नहीं होने वाला है इसलिए exam date नहीं publish किया गया है यानि कि 11 का जो भी बच्चे हैं यानि कि 13 में और 11 के लिए prepare कर रहे थे तो उनको मैं सीधे सीधे बता दूं कि आपका जो admission है वो आपके तेंथ के merit based पे होने वाला क्या जो आपका तेंथ है इसके merit based पे होने अगर इस बारे में नहीं जानते हैं कि यह lottery क्या है और merit based क्या है और किस बच्चों का admission किस process यह होगा ति इस वीडियो का link मैं description में डाल दूंगा वहां से आप देख लेंगे और नहीं त जो information है आप राप्त कर सकते हैं दूसरा यह बच्ची का जो कमेंट्स है यह भी है कि सर YouTube पर चलेगी classes प्लीज बता देजिए यानि कि हम आपको बता दे कि CHS से जो फॉर्म आया था तो हम भी बहुत ज़्यादा excited थे और कुछ पिछले दो मंथ से हम CHS का preparation करा रहे थे बच् देखी है तो इसको लगा कि जो classes है यानि कि मैं announce किया था free of cost मैं classes दूँगा तो इस बच्ची ने मैं ऐसे comments किया था कि free of cost चलेगी classes या एप के थूँगा तो मैं आपको बता दूँ सारे student को कि मैं जो भी classes provide कराता हूँ बच्चों को अपने channels के थूँगा या सिक्षा अब हमारा जो channel है यहां लोगों आपको दिख रहा होगा तो मैं free of cost कराता हूँ और मतलब कि 100% सभी study material देता हूँ वो PDF हो practice हो यानि कि टेस्ट हो सारे सीज़ें मैं free of cost कराता हूँ और अच्छे से अच्छे content लेकर आता हूँ ताकि बच्चों को समझ में आ सके हूँ इसलिए मैं एक बार और आपसे बोल दूँ कि अगर आप मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं की है तो please कर लिजी आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा अगर आप अगर इस पर exam नहीं दे पा रहे हैं अगर next year सोच रहे होंगी exam देने के लिए तो भी ज्यादा बेटर यह ठीक है तो मैं यह पूछ रही कि हम भारें या नहीं भारें तो बच्चे मैं आपको बता दूँ कि आप सोचो आप सोचो मैं एक बाते बता दो देख लो यहां आप खुद कुद डिसीजन लेना साक्षी कुप्ता और जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सारे बच्च जितना भी सीटे हों वह हम सापरसेंट मानते ह rain Auster क को हम दो भाग में केटेग्राइश करते हैं तो यहां 50 परसेंट यानि कि पच्चास परसेंट यहां 50 परसेंट ठीक है boyfriend अब हम इसको पर चैटेग्राइश कि ए ठीक है जो जढ़ादियान से दिखेगा यह ज़ो 50 परसें उनके बच्चे हैं जो इस 50% सीट में पढ़ेंगे यानि कि इसमें कोई अलग जो बच्चे हैं आप लोग नहीं जा सकते हो जैसे कि यह साक्षे गुपता हो या मेहक या दो या या नेहा पाल यह बच्ची अगर नहीं है बीच्ची के लवाइमेंट यानि कि वहां के प्रसास स्थान नहीं है रही बाते यहां 50% की ठीक है चलिए आईए यहां 50% की बाते को हम देखतें यहां 50% ति इसमें भी 50% आपको मालूम होना चाहिए कि कुछ ऐसे लोग हैं यानि कि थोड़ा सा यानि कि लंगड़ा हो गया या और भी सारे जिनको अरक्षन दिया गया है इसमे से उनके लिए भी रिजॉर्ब रखा गया है तो अब जो सीटे इसमें से बची यानि कि जो सीटे इसमें से बचेगी और आप अगर अभी फॉर्म भरते हो यानि कि ए लोट्री एंड मेरिट बेस पे जो सेलेक्शन होने वाला है और आपका जो भाग अच्छा रहेगा नसी इसमें जो इलोट्री प्रोसेस है या मेरिट बेस प्रोसेस है उसको कैसे यूज्ट लाइज किया चाहेगा कैसे आपका सेलेक्शन होगा इस पे भी मैं वीडियो बना चुका हूँ आप जाकर देख सकते हैं वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन पूरा किलियर करके ज 400 टुपीज आपको कोई वैलू नहीं दिखेगा लेकिन जिनके पास नहीं है यहाई 400 उनको बहुत ज्यादा लगेगा और वह नहीं भर पाएंगे तीक है इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप अपना देख लो कि आपको फर्म भरना है या नहीं भरना है मेरा जो था मैं आप का पूरा कॉंसेप्ट किलियर कर दिया हूँ और आप खुद डिसीजन अब लेने के लाइक हो चुके हो क्योंकि आपको पूरा बाते मालूम हो चुका है ओके चली क्लास 11 का एक्जाम होगा या नहीं तिस बच्ची को मैंने रिपलाई भी दिया था और मैं अभी भी बता च स्टुडेंट है यह भी बहुत अच्छा है स्टुडेंट है इन्होंने हमसे डिरेक्ट ऐसा बोला कि सर कैसे भी एक्जाम करवा दीजिए देखी इस बच्चा को ठीक है कैसे यहां देख रहेंगे कि कैसे भी एक्जाम करवा दीजिए सर प्लीज सर प्लीज मेरे भाई मेरे student आप एक बात जाए जाओ, अगर मेरे हाथों मेरा था कि मैं exams करा सकता हूँ, तो मैं exams जरूर करा था, और बच्चों को selection लेने और देने में, हमको कोई कठिनाई नहीं होती, जैसे बच्चे selection लेती तो अतना ही आसानी से मैं भी selection दे देता, और बच्चे को भविशिक को उज्वल बनाने का कोशिस जरूर करता इन जैसे लोगों के तरह मैं खिलवार नहीं करता ठीक है लेकिन मेरे हाथों में तो नहीं है कि मैं पास्पॉर्ण करता हूँ और आप भी कर सकते हूँ और किया भी हूँ ठीक है चलिए उसके बाद पूज़ा एक्जाम होगा की नहीं नहीं पता तो छोड़ो इनको नहीं पता अभी तक इनको कुछ पता ही नहीं एक्जाम होना चाहिए ठीक है मिर भाई आप बोल रहीं एक्जाम होना चाहिए कि नहीं होगा एक बच्चे है मिस रोहित वर्मा इन्हों ने मैसेज की कमेंट्स किया था कि सर जी क्लास तेंथ में कितना नंबर आना चाहिए जिससे मेरा एड़ीशन हो जाए इस बच्चे आपको मैं बता दू कि आप जितना मैक्समम नंबर ला सकते हो ला लो मैं सभी बच् कि जो तैंथ में हैं वो इतना जम कर पढ़ाई करो कि आप जितना मैक्समम नंबर ला सकते हो ला कर अपना एड़ीशन को सियोर कर लो अपना एड़ीशन सीएचिस में प्राप्त कर लो और आपका सपना ना तूटे कि इन लोगों ने ठान लिया है कि अब एक्जाम्स नहीं होने वाला है ठीक है इस एर ठीक है सर जी मैं क्लास लेवेंद का सीएचिस फोरम भर चुका हूं तो बताईए कि कैसी आगे होगा मुझे क्या करना होगा सर हेल्प मी सारे बच्चे मैं आपको सभी बाते को बता चुका हूं और इन बच्चों को मैं रिप्लाई भी देता हैं यहां आप देख सकते हो हर एक स्टूडेंट को मैं रिप्लाई देता हूँ ठीक है हर देखो यहां चार रिप्लाई जैसे जितने बच्चे रिप्लाई मुझे वांगे आगर वो प्रस्ट बताने वाला हूँ तो सर्जी क्लास लेबेंट काजी ईलोट्री से होगा इस बच्चों को भी मैं बताया था कि ईलोट्री से नहीं होगा यानि कि मेरिट बेस पे होगा ओके रही बात यहां तक आप समाज गए होंगे और बच्चे पूछ रहें कि क्या प्रोसेस है तो उसका वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा फर्म भरें या ना भरें ये भी डिसीजन के लिए आप तैयार हो चुके हो आपको मैं पूरे बाते बता दिया हूँ और क्या कुछ अप्डेट्स है या नहीं तो बच्चे अभी तक कोई अप्डेट्स नहीं है आपको मैं सच बता रहा हूँ इसकी अलावा क्या बोलूँ मैं तो आपको मुझे उमीद है ऐसा उमीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और कुछ न कुछ तो जनकारी जरूर प्राप्त होई होगी और बच्चे अगर आपके मन में भी कुछ प्रस्ण है तो आप कॉमेंट बॉक्स में डाल सकते हो और मैं आपका प्रस्णों का जबाब जरूर दूँगा और एक और बात वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और जादस जादा स्टूडियो में सेर करना कि बच्चे ऐसी परिसान ना रहे क्योंकि ऐसा कोई बात है नहीं या अब ऐसा हो ही गया है तो परिसान होकर अपने भविश्यों को और बरबाद ना करें अपने स्टेडी में लगज़ें आगे के लिए ठीक है तो थैंक्यू बच्चों मिलती है नेक्स्ट वीडियो में ने टॉपिक के सांद चैहिंद बाई बाई